हेलो एब्रिबड़ी वेलकम और वेलकम बैक टो मैं चानल आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही प्यूटिफुल से औरेंज सिल्क साडी की डिजाइन फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे नहे हो तो जल्दी सेकेडिक चैनल को सब्सक्राइब प्रेस अगर हम उसमें साडी की बात करें तो सिल्क साडी बहुत ही बेटी लगती है तो फ्रेंड्स मैंने इस कलेक्शन में सारे सिल्क के पैटन्स जो है वो कवर अप करने की कोशिश की है यहां पर आप सिल्क के डह सारे पैटन्स दिख सकते हो कि यहां पर मैंने कांजी बरम, बन इस वीडिये से आपको आइडिया मिल जाएगी कि इस तरह से हमें औरेंज साड़े को स्टाइल करनी चाहिए औरेंज साड़े के साथ कौन-कौन से कॉन्टरास्ट कलर के ब्लाउजे सूट होते हैं यह एक फैस्टिव कलर है तो आप इसे किसी भी फैस्टिवल पर या फिर्म वेडिंग के लिए ट्राइ कर सकते हो बहुत ही ब्यूटिफुल डिजाइन्स है आप बॉर्डर्स की डिजाइन्स भी देख सकते हो औरेंज सिल्क साड़ी के साथ अगर हम कॉन्टरास्ट ब्लाउजे के बात करें तो यह औरेंज विक पैंक एक क्लासिक कॉंबिनेशन लगता है आप औरेंज साड़ी के साथ मैचिंग ब्लाउज भी बैर कर सकते हैं अगर आप ब्राइडल आउट्पिट चूज करने में थोड़ से कंफ्यूज है तो यह विडियो अपके लिए हल्फूल रहे हैं तो मैंने इसमें मोस्टली इसल्क साड़ी में डिजाइनर सारी ही शया की है सिल्क साड़ी में रफ सिल्क के साथ साथ सॉफ्ट सिल्क भी होता है अगर आप सॉफ्ट साड़ी के साथ जाना साते हो तो comparatively वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है आप इसे बैडिंग के अलावा किसे भी हैपी ओकेजन या पर फेस्टिव ओकेजन के लिए वह कर सकते हो औरेंज कलर के साथ ग्रीन कलर के ब्लाउस भी एक क्लासिक कॉंबिनेशन होता है इससे पहले मैंने पिंक कलर के सिल्क साड़ी डिजाइन शेयर किये है तो वो भी सारी आप ऐसे ब्राइडल आउटफिट चूज कर सकते हो तो मार्केड में आपको इस तरगी की साड़िया मिल जाती है डिजाइन थोड़े सेम ही रहेगी तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना है यह वीडियो में ने सिर्फ आइडिया पॉपर्स के लिए बनाया था तकि आपको आइडिया लगे कि और इस सिल्क साड़ी को स्टाइल के से किया जाता है तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स वीडियो में किसी ऐसी व्यूट्यूफिवर कलेक्शन के साथ तिल देन तेक के बढ़ाई